नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। बॉलीवुड से एक दुखद खबर है। टेलीविजन धारावाहिक जोधा-अकबर में सलीमा बेगम का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री मनीषा यादव महज 29 साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह गई। अभी उनके मौत की वजहों का खुलासा नहीं हुआ है। हाल ही में कुछ महीना पहले मनीषा ने अपने बेटे का पहला जन्मदिन मनाया था और ये दुखद खबर सुन करके टेलीविज़न इंडस्ट्री के लोगों को विश्वास नहीं हो रहा है, शोक की लहर है। इसकी पुष्टि जोधा-अकबर धारावाहिक में बेगम का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री Paridhi Sharma ने की है। Paridhi Sharma ने अपने आधिकारिक इंस्टाग्राम अकाउंट की स्टोरी के जरिए मनीषा की एक तस्वीर शेयर की है। इस तस्वीर में मनीषा सलीमा बेगम के किरदार में नजर आ रही हैं। तस्वीर शेयर करते हुए परिधि ने कैप्शन में लिखा है, यह खबर बहुत दिल तोड़ने वाली है, रिप मनीषा मानी। मनीषा यादव का निधन किस वजह से हुआ, इस बारे में अब तक आधिकारिक रूप से कोई खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन ऐसी खबरें आ रही हैं कि मनीषा शर्मा का निधन ब्रेन हेमरेज की वजह से हुआ है। एक अक्टूबर को ये घटना हुई। उनकी सोशल मीडिया पोस्ट पर उनके प्रशंसक कमेंट कर दुख जता रहे हैं। वहीं अभिनेत्री शिल्पा रायजादा ने मनीषा की आखिरी पोस्ट पर कमेंट करते हुए लिखा कि मनीषा, काश ये खबर झूठी होती, हमारी यादों में तुम हमेशा रहोगी। मनीषा यादव का एक बेटा भी है जिसका हाल ही में एक जुलाई को पहला जन्मदिन मनाया गया था। बेटे के पहले जन्मदिन के मौके पर मनीषा काफ़ी खुश थी। उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर कर अपने फैंस के साथ खुशी शेयर की थी। बेटे के साथ तस्वीरें शेयर करते हुए उन्होंने लिखा था कि पहला जन्म मुबारक हो मेरे अनमोल बच्चे, मेरे छोटे बच्चे, आप मेरे जीवन में एक कठिन वर्ष के दौरान रोशनी बनकर रहे हो। मैं आपकी मम्मा बनकर बहुत धन्य और आभारी हूँ। मैं तुमसे प्यार करती हूँ। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।